नमस्ते मेरे दर्शकों, आपका स्वागत है मेरे चैनल the Life Healer में और मैं हूं वैशाली शर्मा। और सबसे पहले तो आप सभी को नववर्ष की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और सभी का ये साल आ, मैं आशा करती हूँ कि पिछले साल से अच्छा ही हो, पिछले साल से ज़्यादा अच्छा हो और ज़्यादा इजी हो और ज़्यादा मतलब कि भगवान की कृपा हम सब पर बनी रहे और प्रोटेक्शन बनी रहे, है ना। भगवान हमेशा अपनी नज़र और रक्षा करते रहें हम लोगों की। और देखिए, पहली बात तो ये कि आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद जिन लोगों ने भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है और कंटिन्यूसली सपोर्ट किया है मुझे और मेरे काम को। और ये पूरे साल जिन लोगों ने भी कमेंट्स किए उनको भी बहुत बहुत thank you, जिन्होंने लाइक्स किए उन्होंने उनको thank you, जिन्होंने वीडियोस देखी हैं उनको भी thank you. और और मैंने अपनी जर्नी में जितना बाकी मैंने अपना पर्सनल लर्निंग तो करी ही है अपनी लाइफ में, पर यूट्यूब से जो आप लोगों से इंटरेक्शन हुआ है, मतलब जो आप लोगों ने कमेंट किए हैं और जो अपने अपने व्यू पॉइंट्स रखे हैं, अपनी बात रखी है, उससे भी बहुत कुछ सीखने को मिला और समझने को मिला कि एक दूसरे का नज़रिया क्या होता है, है ना। लोग एक ही चीज़ को अलग-अलग नज़रिए से देखते हैं। जैसे कि हम लोग सब twinflamejourney में हैं और तो उसमें ये ही twinflamejourney को देखने का, समझने का और इस जर्नी में आगे बढ़ने का सबका अलग-अलग तरीका है और अलग-अलग नज़रिया है। तो वो जानने को मिला आप लोगों के कमेंट्स से। और जिन लोगों को ने पॉजिटिव सपोर्ट किया है उनको बहुत बहुत thank you कि आप लोगों ने इतना अपना टाइम और एफर्ट्स दिए इस चैनल को ग्रो करने में और सब्सक्राइब किया मेरे चैनल को। तो मैं होप करती हूँ कि इसी तरह हम लोग आगे भी ये चैनल और हम लोगों का जो इंटरेक्शन है वो कंटिन्यू रखेंगे। और अभी कुछ दिनों पहले से, मतलब एक महीना करीब से मैं थोड़ा बिज़ी थी, तो मैं आप लोगों के लिए कुछ खास ऐसी वीडियोस नहीं बना पाई हूँ। तो अभी मैंने कोशिश की है कि न्यू ईयर में कुछ अच्छी सी वीडियो लेकर आऊँ जो आप लोगों के थोड़ी मदद कर सके इस जर्नी में, है ना, और आप लोग को कुछ समझने में हेल्प करे। और ये जो साल रहा है 2021, यूट्यूब ने तो बहुत ग्रोथ कराई है मेरी और शेडो वर्क भी किया है यूट्यूब के ही थ्रू। आप लोगों के कमेंट्स ने ही इतना हेल्प करी मुझे मेरे शेडो वर्क करने में, है ना। और पर ये साल बहुत कुछ खोया है इस साल में, बहुत बड़े-बड़े शॉक्स मिले हैं, बहुत बड़े-बड़े लॉसेस हुए हैं जो बिल्कुल अचानक वाले थे, मतलब अनएक्सपेक्टेड थे। कुछ ऐसा पता नहीं था कि ऐसा कुछ हो जाएगा लाइफ में, तो इतने बड़े-बड़े शॉक मिले हैं। अपने फ्रेंड्स फ्रेंड को खोया है और फ्रेंड की डेथ, और फिर ऊपर से ये जर्नी, एग्ज़ाम, फाइनल एग्ज़ाम, और फिर प्रैक्टिकल्स, और घर में बहुत कुछ काम, और बाहर फ्रेंड्स के साथ, और सब मतलब मिला जुला कर बहुत ही ज़्यादा एकदम <laughs> कहते हैं ना रोलर कोस्टर राइड रही है और मतलब प्लान वे से कुछ भी नहीं गया। हम कहते हैं ना, हम लोग प्लानिंग करते हैं इतना कुछ, और प्लानिंग से तो कुछ भी नहीं हुआ, सब वही हुआ जो भगवान की मर्ज़ी थी। और शौक्स बहुत बड़े बड़े मिले इस साल, लेसन्स बहुत बड़े बड़े मिले इस साल। इस साल सच में बहुत कुछ लर्न किया। 2021 में तो सबसे ज़्यादा लेसन्स लर्न किए हैं। और अब ये मैं आशा करती हूँ कि जो 2022 है, जो हम लोग नए साल में जा रहे हैं, इस साल हम लोग बिल्कुल न्यू शुरुआत करें और जो पुराना हम लोग ने लेसन लर्न किए हैं और भगवान करे कि ये लेसन हमको दोबारा लर्न ना करने पड़े, है ना। हम लोग इतने खुद ही इतने मैच्योर हो गए हों और इतने ग्रो कर गए हों कि हमको वो चीज़, वो सिचुएशन का दोबारा से सामना ना करना पड़े, है ना। और ये आ, मैं विश करती हूँ सबके साथ ही ऐसा हो कि जो बीत गया है वो वहीं रह जाए और कुछ चीज़ दोबारा से आपको फेस ना करना पड़े और सबकी नई शुरुआत हो, नई नई खुशियाँ आए, नई नई न्यूज़ आए, अच्छी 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 अपॉर्चुनिटीज़ आए, अच्छा करियर हो, अच्छी फैमिली हो, खुशियाँ हो, अबंडेंस हो, भगवान की कृपा हो। बस यही यही लाइफ है कि दो आ, हम लोग बस खुश रहें, टू बी हैप्पी, है ना। तो यही है। देखो अब देखते हैं हम लोग कि 2022 में और आगे क्या-क्या होता है ना। तो मैं चाहूँगी कि आप लोग बने रहिए मेरे चैनल पर और आप लोग भी कमेंट सेक्शन में बताना कि आप लोगों का 2021 कैसा रहा और <laughs> मतलब जो जर्नी में थे, twinflamejourney में क्या-क्या आपने एक्सपीरियंस किया और लर्न किया और क्या-क्या शौक्स थे, क्या थे। तो मुझे बड़ा अच्छा लगेगा आपके कमेंट्स पढ़ के। तो शायद आप लोगों का एक्सपीरियंस, आप लोगों का कुछ जो भी अनुभव रहा है वो शायद मेरे भी काम आ सके, है ना। और शायद हो सकता है हम लोगों के अनुभव भी सिमिलर रहे हों, ये भी पॉसिबिलिटी है। तो I am looking forward for your comments and और मैं ज़रूर लौटूंगी बिल्कुल न्यू वीडियोस और न्यू कंटेंट के साथ आपके लिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद फिर से। एंड।